दोस्तों, आप लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश के एडेड माध्यमिक इंटर कॉलेजों में टीजीटी पीजीटी तदर्थ शिक्षक कार्यरत हैं और माननीय सुप्रीम कोर्ट द्वारा सन 2000 के बाद जो भी नियुक्त तदर्थ शिक्षक हैं उनको एक सीधी भर्ती के माध्यम से आने के लिए कहा गया था। यानी अगर वो अपने पद पर बने रहना चाहते हैं तो tgy pgt 2021 एग्जाम को क्वालिफाई करके ही बने रह सकते हैं, अदरवाइज वो अपने पद से बाहर हो जाएंगे। हालांकि tgy pgt 2021 भर्ती संपन्न हो चुकी है और बहुत कम तदर्थ शिक्षक हैं जो क्वालिफाई कर पाएँ, लेकिन फिर भी ज़्यादातर तदर्थ शिक्षक आज भी अपने अपने पदों पर कार्यरत हैं। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश शासन मानवीयता के नाम पर इन तदर्थ शिक्षकों को रेगुलर पदों पर तो नहीं रह सक, रख सकती है, लेकिन हाँ मानदेय पर सरकार विचार कर रही है। लेकिन बहुत से ऐसे प्रबंधक हैं, कुछ अधिकारी भी हैं ऐसे जो कि मिलजुल करके इन तदर्थ शिक्षकों को नियमित कर रहे हैं, जबकि सुप्रीम कोर्ट का सख्त आदेश है कि जो भी तदर्थ शिक्षक एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर पाते उनको बाहर कर दिया जाए। तो उत्तर प्रदेश शासन के संज्ञान में ये सारी चीज़ें आई कि कुछ ऐसे भी काम अभी हो रहे हैं जिनका विनियमितीकरण किया जा रहा है। तो शासन की तरफ से इसमें एक पत्र जारी किया गया है जो कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। ये आप लोग लेटर देख सकते हैं 28 मार्च 2023 का है और ये लेटर जारी किया गया अतुल कुमार मिश्र उप, उप सचिव उत्तर प्रदेश शासन की तरफ से, जो शिक्षा निदेशक माध्यमिक हैं, इसके अलावा जो मंडलीय संयुक्त शिक्षा निदेशक माध्यमिक हैं, इसके अलावा जितने भी जिला विद्या निरीक्षक हैं उन सभी के लिए ये आदेश जारी किया गया, जिसमें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि लिखा है कि महोदय, शासन के संज्ञान में आया है कि प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में वर्ष 2000 के उपरांत नियुक्त तदर्थ शिक्षकों को कतिपय मंडलों में संयुक्त शिक्षा निदेशक माध्यमिक की अध्यक्षता में गठित मंडलीय समितियों द्वारा अनियमित रूप से विनियमितीकरण की कार्रवाई की गई है, जो कि एक गंभीर प्रशासनिक एवं वित्तीय अनियमितता की श्रेणी में आता है। उक्त के दृष्टिगत मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि कृपया प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में वर्ष 2000 के उपरांत नियुक्त तदर्थ शिक्षक जिनको मंडलीय समितियों द्वारा अनियमित रूप से विनियमित किया गया है, इसके संबंध में अपने अपने जनपद मंडल की सूचना आख्या 2 दिन के भीतर शासन को उपलब्ध करवाने का कष्ट करें। तो यहाँ पर देखिए, जो भी अधिकारी मिली भगत से यहाँ पर इस तरीके से काम कर रहे थे उनसे स्पष्टीकरण मांगा गया। 2 दिन के अंदर सारी सूचनाएं यहाँ पर लिखित रूप से देने के लिए कहा गया है। आप लोग जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार ये सभी बाहर हो जाने चाहिए थे अब तक, और इन पदों पर फ्रेश भर्ती tgy pgt के जो फ्रेशर्स अभ्यर्थी हैं, जो एस्पिरेंट हैं, उनके माध्यम से भरे जाने चाहिए। लेकिन अभी भी ये चीज़ें नहीं हो पाई हैं और सरकार इनको मानदेय देने पर विचार कर रही, लेकिन वो भी अभी फाइनल जो है अप्रूवल उस पर नहीं मिल पाया है। तीन प्रस्ताव मानदेय के बने या किस पर सहमति बनेगी ये आने वाले वक्त पर पता चलेगा। लेकिन ये सारी चीज़ें चोरी चुपके भी हो रही हैं, जिस पर यहाँ पर देखिए एक्शन लेते हुए यहाँ पर लेटर जारी किया गया है। तो फिलहाल आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में अपने विचार बता सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।